फेर एकपटक मिलमची खानेपानी आयोजना को उदखाटन भाई को सा। फेर एकपट मिलमची खानेपानी आयोजना को उदखाटन भाई को सा। म सांतिगिरी योहो निउस्जेट टुडेई। येता अर्थ तंत्र मा थी संकट आयको भनियर लगातार आलोचना हुन थाले पसी अर्थ मंत्री जनार्दन शर्माले पत्रकार सम्मेलन नहीं गरेर अर्थ तंत्र मा कुनेई छुल संकेत न आयको घोशना गर्न भाई को सा। तर दक्षिने एसेया मा सिवलंका को उदाहरण देखायका औनी बर्दो महंगी संसंगई लगातार उकालो लागेको पेट्रोलियम पदार्थ को मुल्य भोगेका आम जनता अर्थ तंत्र सही ठाव मा सब हनेर पत्यावन सक्की रहेका सैनन। अर्थ तंत्र को कतिपए शुचकांक नकरात्मक देखियेको अहिलेको अबस्ता विपक्सिलाई सरकार लाई घेरने बहाना पनी बने को सा। जेस्ट नांगरी गरले बता पायान वने अनुठ नमाननो बला दिन शक्मे अबस्ता शायाँ योजन हरू आयोजन हरू काटिये गासा। त्यो गठवंदन मा नाये काता खुशी ने बला। अब कुनाई विदेशी इस पानी हार अरगेगा के नांगरी घर को पुरा सुन्यो बने बृद्ध बता बने दिनो न शक्ने है। पुरा यो पुरा हरूता गर्ना सकींचा अबन्नाता थूर्चा अन्ता बन्नाता पायो निता। मुलुक को अर्थ तंत्र को बिशेमा सत्ता पक्षेर फ्रती पक्षेपीज केही दिन एता देकी सभाल जबाब सली रही कुशा। एकली अर्पलाई काउंटन गर्देई अर्थ तंत्र लाई नम्मत जईले राजनिती करण गरी रही को बिटीन सा। गता चईद 27 बते निक पा इमालेका अध्यक्षे केपी सर्मा उलिने देशको आर्थिक अबस्ता स्रीलंका को जस्ताई बन्न लागे को बन्देई निके चीन्ता बेक्ता गरे। नेपाल राष्टिय सिचक संगठन को तेरव राष्टिय महाधिपेशन को घाटन सम्हारवलाई सम्भोधन गर्देई अध्यक्षे उलिने देशको आर्थ तंत्र स्रीलंका को जस्ताई बन्न लागे को बनेरा धेरे मेर चीन्ता जायद गरे। अजय उल्ले सत्ता पक्छे माधि एसरी कटाक्षे गर्षन कर्म सारे ले तलब पायन र झेश्ट नागरी करूले बदतान नपसे इमा उनज़ नो पड़तेइन, सत्ता पक्शे प्रती एसरी प्रहार गर्षन। वाल को स्रकाली दिसको आर्थ तंत्र दोस्त बनायर देसा कि बर्भाग बनावड देसा करीत करीन कत तर्फे के इसलिदी कर दो पिंद के समेट के शोर्चार राकु ऑस्ता। तोनका दीन जपन उबस्ता चाहिना, जश्त नाइगारी गरूले, भता पायनन वने अनुठव नमानू इस पॉछ सब्सक्ता चाहिना, यो जन हारू, आयो जन हारू काटिये का चाहिन, त्यो गढ़ बंदन मान लाइगाता हुषिने उप्ला। इस्तो भयाना खतरनाट शीजो तिन दे बिवे गुमाऊचा। इस्तो अवस्तामा परदा पने गठे अथा अनंदमाचा। अनंदमाचा। प्रशन नाचा। अनंदमाचा। प्रमुक प्रति पक्षे दलकार नेता ओली को भनाई आएको एक दिन पसी अर्थमंत्री जनार्दन सर्माले ओलीलाई काउंटर दिदे देश्रीलंका बंचपन्लू अपबावईको जबाब फरकाउशन। देशको अर्थतंत्र संकर्ट माँ जान लागेको बंदै सर्वत्रा आलोसना फईराय का बिला अर्थमंत्री जनार्दन सर्मा देशको प्रति रक्षय मा उत्रीन्चन। मंत्राले मा पत्रकार संबेलन गर्दै सर्माले सुम्बार अर्थतंत्र को बाईयस हेत्रमा केही जाब देखिये पनी अरुसुचक मेंत्रित अवस्ता मैर शुदार उन्मुक्राय को दाबी गरे। उल्ले एमाली अध्यक्षि उलिलाई इंकीत गर्दै ब्रिद्दा भत्ता समेत दिन नसक्ने भनेर गरिये को दाबी अफवा मात्र भयको बंदै आखनो बचाव बनी गर्शन। अर्थ मंत्री सर्माली देशमा अर्थिक संकट का अवस्ता आयो भनेर गलत प्रचार बाजी भायको बंदै आखनो पक्षिमा बोल्शन। अर्थ मंत्री सर्माले अर्थ तंत्र संकट मा नरहे को बंदै शार बसन एक रिड़ वांसीत सिमा वित्रही रहे को दाबी गरे। आवस्ताले आज़ देखान अर्थ तंत्रा थूलो संकटाएकु थाय जसर्य यह तुलो संकटाएकु अभ येश मा अर्थ तंत्रा नेमित गतिमा चॉलना दीनू परचा इसमा पुल्टी साैजगरने कुरार हूं देही के अर्थ आचाई अरु परचारीक देज़ों परचा राजनेतिक दल का नेताहरू बीज देशको आर्थिक इस्तितिलाई देरा इसरी जुहारी ने चानेको सा। प्रसंग जोर्देई सर्कार माथी अर्थ तंत्र विगारेको आरोप लगाउदी आएको सबने सत्ता पक्षे बने आरोप को खंडन करना निरंतर अर्थ तंत्र को विशेमा आथना अभिवेक्ति सार्वजनी गर दिया आएको सा। सरे अजनी आरोप यहार्डंज रेसीन आरोप को खंडन करते हैं. अच्छिलो समय डेमिटेंस बर्धे गय काले केही सुधार पुदेजाने धेरै को अपेक्चिया सब सरकार मुलुक अर्थतंत्रमा बाईय बेवस्तापन पसरी संतुलन गण सकीन्च भन्डे विशेमा गंबीर भयरा लागयो भने अर्थतंत्रमा देखिये को समस्या समदान अब धेरै पर छईना लगातार सुनिदेशा निपाल को अर्थतंत्र तहस नहस भयो सरकार भंदैसा केही भयको सईना बिपक्सिले हल्ला मात्रै सलाय कहो बिपक्सी सरकार लाई घेरने बहाना खोजी रहे कुछ हामरो अर्थतंत्र का सुचकांक अरुक कईयों देश मा जस्तो नकरात्मक भई सकेको सहीन भन्च अर्थमंत्रालेय पच्छिलो समय कोबीट र विश्व अर्थतंत्र मा आयको गिराउट को सामान्य असर मात्र निपाल मा देखियेको सरकार को भनाई सा अनि संगेई पच्छिल्ला महिना परेटन को आगमंद्र रेमिटेंस मा आयको सुधार ले अर्थतंत्र सही ट्रैक मा आयको संकेत गरेको सरकार पक्सेधरर को भनाई पनी सा निपाल मा अर्थतंत्र को बहस सतह मा आयको छा अर्थ बिधरू निपालको अर्थ तंत्रको अवस्था बारे चिन्ता ब्यक्त गर्दे आयका शन। अजे पनी 20-30 जनसंख्या अवपचारिक बित्ति आव पहुच भंदा बाहिर रएको छा। येशले पनी अर्थ तंत्रमा प्रभाप पर ने दिखिन छा। चालू आर्थिक बर्षको सुरू देखिने रेमिटैंस घर्दे गईकोले तथा आयात बड़िको कारड सुधानांतर घाटार बईंकमा तरलता अभापपनी कायमे रएको श मुलुकमा कोरोना प्रभाप कम भैसंगे भाईको करजा अभिस्तार बड़ो आयात तथा परियतन जन्य आमदानीमा आयको कमीको कारड चालू खाता तथा सुधानांतर इस्थिती चालू आर्थिक बर्षको सुरूवात देखिने निरंतर रुपमा घाटामा गईको इस्थित बिगत मा बाईयो छेत्रको प्रविति केलाउदा बिगत साडे चार दसक देखिने बाईयो ब्यापार घाटामारवईको मानिन छा चालू आर्थिक बर्षको सुरूवात देखि सुधानांतर इस्थिती तथा चालू खाता घर दैक भैकोमा आठ महिनाको अवधिमा कुल ब बस्तुको निर्यात बैयासी दस्मलब नव प्रतिसतने ब्रिद्दी भाई एकसे सर चालिस अर्व पचतर करोड पुगेको छा। चालू आर्थिक बर्षको सुरूवात देखि सुधानांतर इस्थिती तथा चालू खाता घर दैकोमा रएको अवस्ता शा। प्रोना महमारी लोगायत कारणले बेरोजगारी भया वह बनेको छा। ग्राहस्त उत्पादन रकम बड़े राजस्तो संकलन बड़ी अर्थतंत्र सबल हुने गर्षा। येस्तै बिदेशी मुद्रा देशको अर्थतंत्र का अपरी हार्यम मानींचा। कम्तिमा आठ महिना सम्म आयात धान्न सकने बिदेशी मुद्रा देशमा हुना पर्षा। उद्योग कलकार खानारे पनी देशको अर्थतंत्रमा युगदान पुर्यांचा। तर निपालमा रवयको उद्यक कलकार खाना पोन रुकमा संचालनमा अउन सकी का छैनन आंतरिक उत्पादन बडिर बस्तु आयात भंदा निर्यात बडि भै अर्थ तंत्र सबल बन्च बिदेसी मुद्राको संचिती अर्थमंत्री जनार्दन सर्माले बिदेसी मुद्राको संचिती करीब सात महिना का लागी परियाप्तर वयको जनायका छन 2008 असार मसांत सम्म तेरा खर्बा उनांसे अर्बा तिन करोड रुपईयार वयको बिदेसी बिनिमै संचिती सोरा दस्मलाब दुई परतिसतले कम भई फागुन मसांत दुहेजार अठतर सम्म एगार खर्बा एकतर करोड रुपईया कायम भईको बतायको छत आयात निर्यात आर्थिक बर्ष दुहेजार अठतर उनान असिको आश महिना को वदिमा आयात 38.6 रुपईयात 82.9 परतिसतले बढ़ेको छत सुधानांतर इस्थिती सुधानांतर इस्थिती देशको चालू खाता चार खर्ब वई सथी अर्ब तिरानब्बे करोड ले घाटा मार वईको छत पुजी गत ट्रांसफर 41.2 परतिसतले कमी आई 7 अर्ब कायम भईको छत भने खुद प्रतेक्ष्य बईदेशिक लगानी साथी दस्मलव सुन्य प्रतिसतले ब्रिद्धी भई सोर अर्ब तिस करोड पुगे कोछ बईदेशिक ब्यापार बस्तु आयात्मा भईको उच्च ब्रिद्धी का कारण ब्यापार घाटा बढ़न गई अर्थ तंत्रमा दबाब सर्जना भईकोष्छ फल्स्वरूप ब्यापार घाटा बढ़ेर बार खर्ब नब्य अर्ब चया नब्य करोड पुगेकोष्छ पेटोलियम पधार्थको मुल्यमा भईको ब्रिद्धिले ब्यापार घाटामा थप चाप पईदा गरेकोष्छ बिप्रेशड आप्रवाह 6-31 करोड कायम छ फागुन महिनामा मात्र 91 अर्ब प्राप्त भईकोष्छ परियतन, पचिलो समयमा नेपाल आउने परियतक को संख्यामा ब्रिद्धि हुदे गएकोष्च फल्सुरूप संद 2022 को मार्च महिनामा मात्र 42 अर्ब 6 परियतक नेपाल आएकाशन बैदेसिक लगानी दुई खर्ब 49 अर्ब बराबर को आंतरिक रेड परिचालन गर्णे लक्षिय डियेक मा चालु आर्थिक बर्षको हाल सम्म एक से पांच अर्ब बराबर को आंतरिक रेड परिचालन भायको छा हाल सम्मा 118 अर्ब बराबर को बाईय रेड तथा 13 अर्ब 88 करोड बराबर को बैदेशिक अनुदान गरी जबमा 119 अर्ब 88 करोड बराबर को अंतराश्य विकास साजिदार सहायता परिजालन भायको छा निपाल को सार्भजनिक रेड बंचित्सी मा भित्रै रईको सरकार लेज जनायको छा चईत अन्तिम सम्मा आंतरिक 18-23 अर्ब 29 करोड रबाईय रेड 9-8 अर्ब 80 करोड गरी कुल सार्भजनिक रेड 18-24 अर्ब रईको छा अर्थ तंत्र को कुरा गर्दा पचिलो समय लगातार सिर्लंका को उदाहरन आई रहंच पक्कई पनी निक्कई नरामरो आर्थिक संकट मा परेको स सिर्लंका सिर्लंका मा आर्थिक संकट आउनुको कारण सामान्य ब्यापार घाटा मात्र होई न बिष्च परिश्टिती सहीद औल्टरीक परिश्टिती लेपणी स्रिलंका को अर्थ तंत्र धरासाईपार्नमा सहयक भुमिका खेले को सा अनि सबई भंदा छुलो भुमिका सा तहां को राज निती को सत्तामा पकट जमायर बसेको राजा पक्षे परिवार को औनि उनिहर को नितिको परिक्षय स्टगन गर्णूपने बाद देथा अनि परिक्षय संचलन नहुदा लाखो बिद्यार्थिको भविश्य संकत माँ स स्रीलंका का जंडए 45 लाग बिद्यार्थि परिक्षय बाट बन्सित खायका सन स्रीलंका माँ संकत किना आयोता परिक्ष्य आर्थिक लागी कागस किन्न न सकी परिक्ष्या रद्द गणी अबस्तमा स्रीलंका कसरी पुगियो स्रीलंका को अर्थ बेवस्ता खराब हुनुका कारण केके पुलान स्री लंका को आर्थिक अबस्ता एती नाजुक शकी बचसाले खाने एक लिटर दूदलाई दुई हजार ती रूपर सा चामल पांस हजार प्रतिक किलो पुगे को सा पेट्रूल डिजल जस्ता पेट्रूलिम पदार्त किन कियों किलोमेटर लाइन मा बसनु पनें यतीछ अथ्याबसेक बस्त मा सर्काले पोटा निर्धारन गरिदी दिया को स स्री लंकामा एती गहिरो आर्थिक संकत कासरी आयो यो संकत ततकाल को हुए दिर्गकालिन आर्थिक संकट को सनक स्रिलंका मा पहिले देखी ने थियो त? स्रिलंका मा कसरी आयो आर्थिक संकट तीन बर्स अगी सम्म स्रिलंका को आर्थिक अबस्ता एती नाजुक थिये न स्रिलंका को बिदेसी मुद्रा आर्जन गने प्रमुक स्रोत मद्दे परिटन सित्र एक हो संद 2015 सोर पसी आतंक बात का कारण स्रिलंका मा परिटक वावगमन खट्न थालेो तीन बर्स अगी इस्टोर संडे का दिन कोलम्ब को सर्च रब पांस तारे कोचल मा भयको आतंक बादी हमला पसीत परिटक आवनेक्रम ठप पनेभुन पुगियो बिदेसी मुद्रा को मुख्य स्रोत ने बंद हुदा स्रिलंका को अबस्ता नाजुक बंदै गयो तेसे माति कुरुना महामारी ले स्रिलंका माती अर्को बज्रपात पर नपुगियो सन्द दुहजार उन्नाइस को अंतबाच कुरुना भाइरस को महामारी फैलीयो कुरुना संगई विश्वर्का अर्थतंत्रमा धक्का पुगियो कुरोना रोक्थाम का लागी लगाईयो को प्रती बंदले 200 वर्को अर्थ तंत्र नहीं तहस नहस मुन अपगियो कुरोना ले स्री लंका को आर्थिक अबस्तामा थप दग का दियो प्रती बंदक का कारण बिदेसी मुद्रा को मुख्य स्रोथ परिचन को मुहान नई सुक न पुगियो स्रीलंका अहिलेक अबस्तमा पुग्णुमा आतंक बादी हमला रख कुरुना तम पुने तर स्री लंका को आर्थिक अबस्तामा यो इस्तिती आउनुमा बिदेशी मुद्रा अभाव पनी मुख्य कारण हो स्री लंकाले चीन साइट बिकसित मुलुगबात ठूलो रकम रिड लिदे आये को छियो स्री लंकाले बर्सेनी ती रिड चुकता गर्दै जानू पर स स्री लंका को अंतराश्ट्य रिड मदे सेवेरेन ब्रांको रिड 36% जाफान रस्रीन को जण्ड़ै 11-11% आर्थिक स्टंकत गईरी रईक अबस्तामा स्री लंकाले अंतराश्ट्य रिड को किस्ता बने तीरी रयो यसले पनी स्रीलंका लाई जो इस्तिती मा पुर्यायो अईले स्रीलंका को कोस मा बिदेसी मुद्रा एक और्व अमेरिकी जलर भंदा कम सबने यो बर्स मातरे जलर मातिर्णु पने बिदेसी रिड को किस्ता साड़े चार और्व बढ़ी सब यसले स्रीलंका सबयी तिरबाट चैपि दे जन जन गईरो आर्थिक संकत मा पर्दे गये को influencer कम बर्शा भायके कारन श्रीलंका मा उर्जा उत्पादन पनी घर दे गयो, ये सकी कहिले लोर्स्यडिंग को समस्या नजेले को स्रीलंका मा हाल दैनिक साथ घंटा समा लोर्स्यडिंग हुन थाले कोशा निपाल को आर्थिक अबस्ता कस्तो नेपाल को ब्यापार गाटा साथ पई नामा 11 खर्व साची अर्व पपुगे को सा यस्ते ही सोधानांत रचालु गाटा पनी घर्दे गई रएको तथ्यांकले देखाऊं सा बिदेसी बिनीमाई संसीती पनी पहिले को तुला नामा घर्दे गई रएको सा यसको भावजूत अर्थ तंत्रमा केई सकरात्मक सुधार नव भईको पनी पोईना मार्स महिनावा मात्रै 40,000 बड़ी परेचक नेपाल भित्रियेका सन परेचक को बर्दो आवा गमनले नेपालमा आर्थिक सुधार को संगेत रामरो देखाईको सा रेमी ट्यांस मा पनी पचिलो समय केई सुधार भईको सा रेमी ट्यांस मा सामन्य ब्रेद्दी भईको सा राजसो संकलन पनी लक्षी अनुसार नव भई पनी राजसो संकलन मा केही ब्रेद्दी भईको तथ्यांकले देखाऊ सा नेपाल को बिदेशी बिनिमय को संसितिले अईले पनी 6 बिंदू 7 मैना को बस्तू रस्यवा आयाद गरेलाई धान्न सक्नि परियाप्त शा अगिलो बर्स को तुलनामा नेपाल मा रीड को भार बड़ेको देखियेको सा अगिलो बर्स 25 प्रतिसत रीड को भार बड़ेको मा थाल 37 प्रतिसत मा रीड को गेको भुदा पनी देरेलाई नेपाल मा अर्थिक संकर चुलिरेई गईको भान्पुनु सबाविको सोटो समय माने रीड को भार बड़ेको मुदा हामी पनी स्त्रीलंका को दिसामा जादे ही साव भने स्तोस्नु सभाविक ने हो तर नेपाल र स्त्रीलंका को अबस्ता उस्ते ही न भाईको मुदा न आती न अर्थवित को सुजाब सा हमरो विदेश विदिमेव को संचिति ले ऐले पनी 6 बिंदु 7 मैना को बस्तूर सेवा कोमोडिटी प्लस सर्विशेश जदी आयादगर सोनी ते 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 ले दानन परयाप्त छा बनाया सोनु स्री लंका मा उन्ने को डेट न न न युँ आर्थिक बरस मा तिरन परनी चार अर्व डालर रहीच संचिति मा उने अर्शा जमाजमी दूई बिंदु 3 अर्व डालर माते इछा महनेपछी ता गयाप्त ते त्यां देखियों दा नेपाल की न स्री लंका कुदै न सार्व जनी ग्रविड विवस्तापन कारोलेको तथ्यां कानुसार 4 अर्थिक बरस को पूस मा सांत सम्मा नेपाल सरकाले सत्र खर्व 28 अर्व रुपईयां कर जालिये को सा जून गुल ग्रास्त उत्पादम को 42 अर्व जस्ताई खराब भर्न मिल दैना अंतरास्टे मुद्रा कोर्स को तथ्यां कानुसार संग 2021 नेपाल को जीडिप करीब 40 अर्व अमेरिकी डलर हुदा स्री लंका को जीडिप करीब 84 अर्व अमेरिकी डलर सा श्री लंका को कैंद्रिय ब्यइको तत्थ्याँका अनुशार संग दियहजार असिथा अचार मां श्री लंका संग Cryptodle P.16 अर्व अमेरिकी ड्लर filled with budget बिदेसी मुद्रा को संचिती मा गिरावत आयू गता फेबरुआरी मा स्रीलंका संग दुई अर्व 30 करोड डलर बराबर बिदेसी मुद्रा संचिती रहेकुमा मार्च मा स्वर प्रतिसत ले घर्टेर एक अर्व तिरानवे करोड कायम खाईको शार निपाल मा बने सुववद स्रीलंका मा बिदेसी संचिती मा बने 2.3 form दुई इन अर्व डलर मात्र हैो. एसले पनी स्रीलंका मा रिर्को भार बड़ी तिर्वुपने देखाऊंचा। व्यालू एड़े ट्याक्स नेफाल मा 13 प्रतिसत हुदा, स्रीलंका मा 15 प्रतिसत रहदे आयको मा स्रीलंका ले बर्तमान सर्काले लोग प्रियाकुने नाम मा द्याद घटायर आत प्रतिसत पुरियायो। यसले स्रोद घटायो इवद बिसेमा पनी नेफाल स्रीलंका विज भिन्न हुदा, स्रीलंका को बाटमा जांचो भंड़न नसकीने बिग्यवताऊसन। यह अमरोचा रायास्वर आमर्सम उठाया अमलियक दिर बने और को तिर श्रीलंकामा के वाराच मने उन्नाया सर्कार आया पछी प्रधान मंत्री र रास्टपती र एकजना च्वरा राजा पाक्षे इनो परिभार के सदे शेरु तो इन्फुलेंसिल लेबुमा रसनी त्य वारा पार रास्टे र यह अाया पुआ को दायार आपनी माथिल देनि नि, वारा पड़ार पटराए देनि तो अवारा पड़ाया प्रधी प्रध्या सब्राः तिर थे तो बड़ार माथिपराय दे तीन वर्खे एकजम दूनी पा इन्त स्री लंका को 90 प्रतिसत कारवार रूस संगा हुदेई आएको थियो रूस रा युक्रेन को युद्धका कारण स्री लंका बाट रूस पा हुदेई आएको निर्याद पनी होकी न पोगियो रूस युक्रेन बिभातको सपेटामा स्री लंका बडा थब आर्थिक संकटमा स्री लंका ची अपिएको सा नेपाल स्री लंका को बाट मा जादेई शायनको मतलब हमे अर्थ बेबस्तामा सबल चो बंड़को जीयेको हैना आर्थिक सित्र मा आज़ देखे का कमजोरी लाई हमिले सुधार गरदे जानू परचा नेपाले स्रिलंका बाच पार्सिकीर बोली तियो इस्तिती आउनो नदीन आज़े तयारी मा जुटनू परचा इस्ताने तहको निर्बाचन पसी फेरी एक पटक इस्ताने तहमा आर्थिक जहल पहल शुड़ू हुनेचा अधिकाम्स इस्ताने तह बिविन्न स्रोत ले संपन्नचन क्रिष्टी उत्पादन र प्राकिर्तिक स्रोथ इस्थाने तहको अर्थ तंत्रको मेरू दंड़ हुन। नमस्कार